हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं nurses hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज अपन बात कर रहे हैं JIPMER के अंदर Staff Nurse की वैकेंसी आई है, उस वैकेंसी के बारे में इस वीडियो के अंदर डिटेल से बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो पाए। अभी अपन है official website के ऊपर और official website के ऊपर यहाँ पर पॉइंट नंबर थ्री है, उसके ऊपर जो नोटिस है वो डला हुआ है। Online interview for the various post under the Indo US TB project in the department of preventive and social medicine JIPMER. और ये जो सेकंड में आपको दिखाई दे रहा है डाउनलोड 2.05 एमबी का इसका नोटिफिकेशन है, वो यहाँ से अपन डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने डाउनलोड कर लिया है, मैं अभी इसको ओपन करके आपको आगे डिटेल से दिखा देता हूँ। तो ये जो वैकेंसी है, ये वैकेंसी एक प्रोजेक्ट है, उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। और इस वैकेंसी का ड्यूरेशन है वो वन ईयर तक है मिनिमम। आगे अगर ये प्रोजेक्ट पूरा नहीं होता है तो आगे फिर इसको एक्सटेंशन कर दिया जाएगा। अब इसके अंदर इम्पोर्टेंट जो बातें हैं वो अपन देखते हैं। सबसे पहले ये जो वैकेंसी है टेम्परेरी बेसिस पे, जो मैंने आपको बताया कि इसका जो पीरियड है वो वन ईयर तक है। अब इसके अंदर एक प्रोजेक्ट है इंडो यूएस के बीच में टीबी का एक प्रोडक्ट प्रोजेक्ट है वो चलाया गया है। उस टीबी को क्योर करने के लिए जो उसके अंदर मैन पावर की ज़रूरत है, उसमें एक Staff Nurse है उसकी भी ज़रूरत है और उसके लिए भी ये वैकेंसी निकाली गई है। अब इसमें क्या है कि जो कैंडिडेट हैं जिसको अप्लाई करना है, अप्लाई करने के लिए दो पेज का एक सीवी, जिसको अपन रिज्यूम भी बोलते हैं, वो तैयार करना है और तैयार करने के बाद में सेंड करना है recruitment dot Indo U S T B at the rate Gmail dot com. इस ईमेल आईडी के ऊपर आपको ईमेल कर देना है। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। इस ईमेल आईडी के ऊपर आपको ईमेल है वो कर देना है और ईमेल है वो 25/5/2021 को शाम को 4:30 पी एम से पहले पहले है वो सेंड कर देना है। उसके बाद में आपके पास में एक ईमेल आ जाएगा और उस ईमेल के अंदर आपको ऑनलाइन जो इंटरव्यू होगा उससे रिलेटेड जो डिटेल है वो सारी डिटेल आपको उसमें मिल जाएगी। उसके बाद में जैसे ही कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाता है इंटरव्यू के बाद में, तो भी ईमेल के द्वारा ही उसको सूचना दी जाएगी। और then अगर जो कैंडिडेट अगर उसके अंदर कोई ज्वाइन नहीं करता है तो जो वेटिंग जो कैंडिडेट है उनको वहाँ पर प्रोफिशिएंसी मिल जाएगी। अब इसमें अपन देखते हैं जूनियर nurse की इसमें वैकेंसी है, बीएससी nursing कैंडिडेट और दो साल का उसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो कैंडिडेट हैं इसमें एलिजिबल रहेगा। डिजायरेबल अगर उसकी क्वालिफिकेशन की बात करें, अगर कोई कैंडिडेट है जिसने पहले कभी टीबी का प्रोजेक्ट है हैंडल किया हो या फिर टीबी हॉस्पिटल के अंदर उसने ड्यूटी की हो, उसका अगर एक्सपीरियंस है तो उस कैंडिडेट को यहाँ पर प्रायोरिटी दी जाएगी। Experience in the sample collection, अगर सैंपल कलेक्शन का एक्सपीरियंस है तो उसको भी। And clinical examination, proficiency in speaking, writing and reading in Tamil and English, क्योंकि पुडुचेरी है तो वहाँ पर तमिल लैंग्वेज भी तो थोड़ी थोड़ी बोली जाती है, तो इस वजह से अगर कोई कैंडिडेट है जिसको तमिल लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर परफेक्ट है तो वो कैंडिडेट भी यहाँ पर प्रायोरिटी मिल जाएगी। बाद में आता है इसके अंदर आपका वहाँ पर क्या वर्क रहेगा, तो उस वर्क से रिलेटेड इसमें कुछ बताया गया है कि वो जो कैंडिडेट है उसको consent form and C R F, sample collection, transport, proper handling और the lab, तो ये सभी उसको कैंडिडेट को थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए। बाकी वहाँ पर आपको बता देंगे सेलेक्ट होने के बाद, क्योंकि ये आपका जो वर्क है वो वहाँ पर किया जाएगा। नेक्स्ट आता है इसमें पोस्ट है, तो पोस्ट इसमें टोटल फाइव पोस्ट है और फाइव पोस्ट के लिए जो ये वैकेंसी निकाली गई है और इसमें जो सैलरी है वो है तीस हज़ार रुपये पर मंथ इसमें सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट आता है इसके अंदर जो एज लिमिट है, एज लिमिट है maximum up to thirty five year तक के जो कैंडिडेट हैं वो इसमें एलिजिबल रहेंगे। थर्टी फाइव ईयर तक के कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकता है। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट और जो पॉइंट है वो भी देख लेते हैं। Validity of the selected list is valid for one year, तो इसमें जो मैक्सिमम जो इसका ड्यूरेशन है वो वन ईयर तक का है और बाद में इसको आगे भी रिन्यूअल भी कर सकते हैं। अगर जैसे ही इसकी आगे नीड रहेगी तो आगे और भी इसको रिन्यूअल कर देंगे। Qualification and experience should be relevant discipline, field and form and institute of reputed experience should have the minimum essential qualification. अगर कोई कैंडिडेट है उसका जो क्वालिफिकेशन है और एक्सपीरियंस है वो रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट या फिर रेप्यूटेड जो अगर कोई गवर्नमेंट से यूनिवर्सिटी से पास आउट है तो वो सभी रेप्यूटेड ही होते हैं। नेक्स्ट आता है इसमें qualification, experience and other terms and condition may be relaxed alter at the discretion of the project investigator. Experience in tuberculosis research will be considered as the most desirable qualification and upper age limit may be relaxation. Research. The post are purely on the contract basis for an extra external sponsored project and no claim for any other regular post in the JIPMER. तो ये जो वैकेंसी है ये वैकेंसी टेम्परेरी बेसिस की वैकेंसी है। आगे फ्यूचर के अंदर आप इस वैकेंसी में ज्वाइन करने के बाद में एक साल जैसे कंप्लीट हो जाए तो आप ये नहीं कर सकते कि भाई मेरे को पक्का किया जाए, परमानेंट वैकेंसी आ गई उसमें प्रायोरिटी दी जाए, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये एक्सटर्नल प्रोजेक्ट है तो एक्सटर्नल प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने के बाद में बस आपको वहाँ से हटा देंगे। नेक्स्ट है, जब भी आपका इंटरव्यू होगा तो उसमें कोई भी टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। अगर ऑनलाइन हो जाएगा तो आप घर बैठे ही इंटरव्यू दे सकते हैं। वैलिड ईमेल आईडी आपको प्रोवाइड करवाना है और वैलिड मोबाइल नंबर है वो दोनों आपको प्रोवाइड करवाने हैं, जिससे कि आपसे बेटर कम्युनिकेशन किया जा सके। Consolidate salary of the post में vary based on the experience. अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा होगा तो उसमें सैलरी है वो और भी ज़्यादा आपको दे देंगे। तो इसमें मिनिमम तीस हज़ार रुपये सैलरी है। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपको सैलरी है वो भी ज़्यादा मिल सकती है। And the post sanction by the funding agency, no other allowance facilities other than consolidate salary shall be extended. इसके अंदर अदर कोई भी अलाउंस वगैरह टी ए डी ए जो भी होता है वो कुछ भी नहीं देंगे इसके अंदर। बस सिर्फ जो आपको सैलरी है, फिक्स जो सैलरी है वो ही इसमें दी जाएगी। फाइनल डिसीजन है वो प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर का होगा। Conveyancing of any kind will leads to disqualify. अगर कोई प्रॉब्लम आती है आपके डॉक्यूमेंट्स के अंदर तो आपको वहाँ पर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर कोई कैंडिडेट फॉल्स और रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है वो देता है तो उस वो कैंडिडेट भी है उसको भी डिस्क्वालीफाई है कर देंगे किसी भी स्टेज के ऊपर। अगर मान लो कोई कैंडिडेट है जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं है और फर्जी एक्सपीरियंस अगर वो लगाता है और बाद में अगर मान लो कि क्रॉस वेरीफाई भी हो जाए, कभी-कभी हो जाते हैं छोटी मोटी वैकेंसियों में भी, तो उस उस कंडीशन के अंदर भी उस कैंडिडेट को डिस्क्वालीफाई कर देंगे। If performance of the appointee is not found satisfactory by the investigator, अगर आपने ज्वाइन कर लिया दो महीने बाद में अगर उनको लगा कि ये कैंडिडेट है इसकी जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी नहीं है, तो उस कैंडिडेट को भी टर्मिनेट कर देंगे। The appointee may be relieved from the current job position with one month prior notice filling in any. इसमें यह है कि जो कैंडिडेट है अगर प्रेजेंट में कहीं पर वर्क कर रहा है तो उसको एनओसी है वो लेके जानी रहेगी, उसको एक महीने का नोटिस है वो देना रहेगा और उसके बाद में यहाँ से रिलीविंग लेटर वहाँ पर सबमिट करना रहेगा। तो बस यही था इस वीडियो के अंदर। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। Thank you.